दोस्तो बहुत लोग सुबह उठकर अपनी दिन की शुरुआत चाई या कॉफी पीने से करते हैं जो ये हमारी हेल्थ के लिए बहुत हानिकारग है और ये हमें पता होने के बावजुद भी हम ये अपनी आदते नहीं छोड़ते हैं दोस्तो सुबह ये चीजे पीने से हमारी बाड़ी में बहुत खराब असर पड़ता है पर वो हमें बीखाई नहीं देता लेकिन फ्यूचर में ये प्रॉब्लेम्स उबर कर हमारे सामने आती हैं दोस्तो रिसर्च के अनुसार देखा जाए तो आप अगर सुबह चाय कॉफी पीने के बदले गुनगुना पानी पीएंगे तो धेर सारे चेंजेस आपको अपनी बाड़ी में देखने को मिलेंगे दोस्तो आप हमारी यूट्यूब चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्स्राइब कर दीजिए और बेल आइकोन को प्रेस कर दीजिए तो आईए दोस्तो हम आज की वीडियो में जान लेते हैं कि सुबह गरम पानी पीने से हमारी बाड़ी में कौन से नए बरलाव आएंगे ये हम एक के बात एक करके जान लेते हैं तो दोस्तो गरम पानी पिने से आपकी पूरी बोड़ी का blood circulation अच्छे से काम करता है और आपकी बोड़ी में जो भी विश्युक्त पदार तो होते हैं वो बाहर निकल जाते हैं दोस्तो आपका भी रोज सुब़ एक गरम पानी पियोगे तो आपकी ये डाजर्ट्री सिस्टीम बहुत अच्छी तरीके से काम करेगी और आपका खाना जल्दी से हजम होगा इसके साथ साथ आपको भूग भी बढ़िया लगेगी दोस्तो हमारी बाड़ी में पानी कमी होने के कारण कॉंस्टिपेशन यानि के कब्स की प्रॉब्लेम आती हैं तो गरम पानी पिने से हमारी पेटकी आतों का ब्लड सर्कुलेशन तेजी से बढ़ता है और हमें लैट्रिम फ्री होती है दोस्तो गरम पानी पिने से आपकी बाड़ी का ब्लड साप रहता है और आपको स्किन रिलेटर जो भी प्रॉब्लेम रहती है जैसे रुकी तवचा, किल मुआ से, समय से पहले चेरे पर बुड़ावे के लक्षन या जुरिया आना इसे कई तरह के प्रॉब्लेम ठीक हो जा पानी निम्बू या शर डाल कर जरूर पिए इससे आपका मोटावा तेजी से कम होगा और आप बेस शेप में दिखने लगोगी दोस्तो आप अगर रोज खाली पेट एक गलास गरम पानी में निम्बू डाल कर पीते हो तो आपकी इम्म्यून पावर बढ़ती है दोस्तो अगर आपको चाती में कब, जुकाम, बलगम या गले में खराश होने की प्रॉब्लेम है तो इन प्रॉब्लेम्स को जल्दी से टीक करने के लिए गरम पानी बहुत सरलू पाए है दोस्तो हमारी माता बैनों को पीरेट के दोरान पेट में मास पेशियो में जकडन, सिर्दर्द इस तरह की बहुत सारी प्रॉब्लेम आती है तो उनको इस गड़ी में दिन में दो बार गरम पानी पिना बहुत ही फाइदे मन रहेगा गरम पानी पिने से आपके बालों की सेल्स हैडरेट रहती है और उसके साथ-साथ बालों में सौप्टनेस और नैचरल शाइनिंग भी आने लगती है तो उठे दोस्तो कल से ही सुबह एक गलास गरम पानी पिने की आदत अपने आपको लगा ले और हमेशा स्वस्तर रहे तो दोस्तो आज के लिए बस इतना ही तब तक के लिए अपना खयाल रखे गुडबाई